हेलो फ्रेंड्स दिस इस शेव और आज मैं आपके लिए मैट्स का एक और वीडियो ले करके आया हूँ जो है रिमेंडर थियोरम दोस्तों रिमेंडर थियोरम नंबर सिश्टम का एक पाट है और इससे रेलवे और एससी के एक्जाम में डालेक कुश्चन साते हैं तो देखते हैं रिमेंडर थियोरम को बहुत इजी टॉपिक है यह बहुत इजली आप इसको सॉल कर सकते हैं कैसे क्वेश्चन साते हैं पहले मैं आपको यह बता दो रिमेंडर होता क्या है जैसे मालने किसी नंबर को हम डिवाइड करते हैं किसी नंबर से तो अगर वो completely divisible नहीं है डिवाइड करने के बाद कुछ बच जा रहा तो जो बच जाता है उसको हम रिमेंडर बोलते हैं ठीक जैसे 242 है इसको अगर हम डिवाइड करें 13 से ठीक है तो 13 1 जा 13 13 1 जा 13 1 1 2 13 7 8 8 जा 104 यह नब 8 बच जे है तो 8 को हम लोग रिमेंडर बोलते है तो यह तो बहुत सिंपल था है तो कोई भी पता देगा 242 को 13 से डिवाइड करने से क्या रिमेंडर आया ठीक है इसको अगर हम डिवाइड करें 17 से तो क्या रिमिंडर आएगा तो इसको समझने इस पहला आपको पूरा कंसेप्ट जानना होगा तो हम लोग फूरा कंसेप्ट को बेसिक से समझते हैं कैसा आप इसका आणसर बहुत इजली बता सकते हो इसको ध्यान रखना है 106 तूदी पावर 43 तो इसको हम लोग लिख के रखते हैं ठीक है चले बेस समझते हैं इसका जैसे यहाँ पर लिखावार 37 इंटू 43 37 x 43 है इसको अगर हम 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमिंडर आगा तो दो तरीका है पहला तरीका है कि 37 को हम 43 से इंटू कर दें इंटू करने के बाद जो रेजल्ट आगा, उसको 7 से डिवाइड करके चक कर ले क्या रिजल्ट, क्या रिमेंडर आगा, लेकिन वो तो लेंदी हो जागा, 37 को 43 से इंटू करेंगे, उसके बाद डिवाइड करेंगे, इसी तरीका यह है, कि आप इंटू मत कीजे, पहले डिव इंटू कर दिवाइड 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 कर दिवाइ इंटू 35 इसको अगर हम दिवाइड करें 11 तो क्या रिमेंडर है 46 इंटू 56 इंटू 35 तो क्या करेंगे हम इंटू नहीं करेंगे इंडिविजुली तिनों को दिवाइड करके देख लेंगे तो 11 के टेबल में 46 11 4 जा 44 होता यहां से रिमेंडर 2 इसको जब दिवाइड करें 11 5 जा 55 रिमेंडर 1 और इसको जब दिवाइड करें 11 3 जा 33 रिमेंडर 2 इसको क्या करना बीच में इंटू का साइन है अगर एडिशन का साइन होता ता आइड करते है 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 तो फाइनल आंसर 4 ठीक है फ्रेंड्स और एक दो एक्जांपल लेते है चलिए यहाँ पे एक और एक्जांपल लेते है 66 इंटू 82 इंटू 57 इसको अगर 13 से डिवाइड करें तो क्या रिमेंडर आएगा देखते है रूल तो भई होगा 13 से इसको डिवाइड की जा इंडिवीजियल 13 5 जा 65 यहाँ से रिमेंडर 1 इसको डिवाइड करें 13 6 जा 78 यहाँ से रिमेंडर 4 13 6 जा 78 रिमेंडर 4 इसको डिवाइड करते है 13 4 जा 52 रिमेंडर 5 ठीक है फिर रूल केस आप से इंडू कहा देंगे 14 4 जा 4, 4 5 जा 20 लेकिन यहाँ पे मेरे को डाउट है कि 20 रिमेंडर कैसे आ सकता हम किसी नमबर को अगर 13 से डिवाइड किये तो 20 रिमेंडर पॉसिबल नहीं क्यों कि रिमेंडर हमेंजा डिवाइडर से कम होता है तो क्या करेंगे ऐसे केस में जो आपका रिमेंडर आया वो अगर डिवाइडर से जादा आ जाए तो उसको फिर से डिवाइड कर लेंगे तो फाइनल रिमेंडर होगा अगर यह डिवाइडर से कम है रिमेंडर तो वो सही है लेकिन अगर जादा आ जाए कभी तो उसको फिर से डिवाइड कर लेंगे और जो इस बार remainder आगा, वो final remainder होगा चीक है friends? आगे बढ़ते हैं एक और example देखते हैं 53 into 53 into 67 into 38 into 51 चीक है? इसको अगर हम divide करें फिर से लेले से 13 तो क्या remainder आएगा? ठीक है? तो वही rule यहाँ पाप्लाई होगा 13 से इसको divide कीज़े individually कैसे divide करें? 34 जा 52 यहाँ से remainder 1 इसको divide करें 35 जा 65 remainder 2 13 2 जा 26 remainder 12 और यहाँ पे 13 3 जा 39 remainder 12 ठीक है? फिर फाइनली क्या करें? सबको multiply करें 12 जा 144 144 जा 288 अब 288 तो ज्यादा मतलब यह remainder हो नहीं सकता क्या करेंगे? फिर से 13 से इसको divide कर देंगे तो 13 जा 26 28 13 जा 26 final remainder 2 यह समझ में आगया दोस्तों अब देखते इसको हम थोड़ा और easily भी कर सकते थे easily कैसे देखे? यहाँ पे जाब हम divide कर रहे थे इसको हम फिर से लिखके बताते हैं 53 into 67 into 38 into 51 इसको मेरा को divide करना था 13 से तो यहाँ से मेरा remainder 1 आया था जैसे यहाँ पे आप जब टेबल पढ़े है 13 का टेबल तो हम लोग यहाँ पे दो बार ही पढ़े थे 13 2 जा 26 तो remainder 12 आया था यहाँ पे क्या करें अगर हम 13 का टेबल 3 टाइमस तक पढ़े 13 3 जा 39 तो यहाँ से remainder आ जागा माइनस 1 जब भी आपका remainder जादा आने लगे तो टेबल को exceed करा देंगे जैसे यहाँ पे हम लोग 13 का टेबल 3 बार बढ़े 13 3 जा 39 तो remainder 12 आया अगर हम 4 बार टेबल पढ़े 13 4 जा 52 तो यहाँ से remainder आ जागा माइनस 1 ठीक है तो इसका into करना बहुत इसए 2 into minus 1 minus 2 minus 2 into minus 1 2 तो जो answer आपका इतना calculation के बाद आतो direct आ जाएगा तो कभी भी अगर remainder ज्यादा आने लगे तो टेबल को exceed करा देंगे तो इससे easy हो जागा लेकिन यहाँ पे एक और doubt है अगर माल लेगे यहाँ पे दो negative sign आ आता अगर एक ही negative sign होता है जासे ऐसा रहाता question question आपका इतना ही रहता 53 into 67 into 38 तो फिर आपका remainder यहाँ से 1 आए यहाँ से 2 और यहाँ से minus 1 तो final remainder तो आपका minus 2 आजा है 2 into minus 1 minus 2 minus 2 the remainder हो नहीं सकता वो तो हमने अपने convenience के लिए यहाँ पे minus sign दिया था तो ऐसे case में क्या करेंगे divisor से इसको minus कर देंगे तो यहाँ perimeter होगा 11 ठीक है अगर एक ही negative sign आए तो finally आपका result आ रहा अगर result negative आ रहा तो उसको divisor से minus करेंगे वो आपका final result होगा clear reference तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग देखें power वाला numbers को कैसे करते है जैसे numbers अगर power नहीं हो for example 91 to the power 91 इसको अगर हम लोग 15 से हम लोग दिरे दिरे वहाँ तक पहुशेंगे ठीक है 91 to the power 91 को अगर 15 से divide करें तो क्या reminder होगा तो यह question पिछला वाला question से भी ज़्यादा easy है कैसे 91 to the power 91 का मतलब होता है 91 to the power 91 मतलब 91 जो वो 91 टाइमस तर मल्टीप्ला होगा और फिर उसको डिवाइड करना आपको 15 से तो रिमेंडर क्या आगा तो रूल वही है 15 सो डिवाइड की ज़ए 15 सिग्जा 90 रिमेंडर यहां से 1 यह easy है मैंने बोला तो easy इसले है क्योंकि आपको एक ही को डिवाइड करना उसके बाद तो सारा नंबर से में यहां से भी 1 यहां से भी 1 यह सारा 1 मतलब result 1 into 1 into 1 into 1 into 1 91 times था यह 91 रहा है चाह 101 रहा है कुछ भी रहा है 1 को अगर आप multiply करते रहे तो answer 1 होगा क्या क्या यहां पर मैंने 91 to the power 91 था तो 91 को 91 times तक लिख दे तो 91 times तक को नहीं लिखे है 15 सिगों को divide के यहां से रिमेंडर 1 तो सारे जगों से 1 आगा और 1 को आप multiply करते रहे यहां पर 91 है चाह 81 है चाह 201 है तो कोई फरक्म ही पढ़ता है answer 1 ही होगा ठीक है एक और example लेते है 76 to the power 76 इसको अगर divide कर 11 से तो क्या रिमेंडर आएगा 76 to the power 76 का मतलब होता 76 into 76 into 76 यह 76 times तक है और फिर इसको divide करना 11 से क्या result आएगा तो simply इसको divide करेंगे तो 11 के table में 11 6 जा 66 प्यान आएगा लेकिन आपको मेरे बताया थे कि अगर बड़ा रिमेंडर आने लगे तो table को exceed करा दीजे तो 11 7 जा 77 अगर SM 7 times तक table बड़े तो यहां से रिमेंडर आएगा minus 1 और यहां से भी फिर आएगा minus 1 यहां से भी minus 1 तो मतलब आपका result क्या रहा minus 1 into minus 1 यह लिखावा 76 times तक तो यह minus 1 जब 76 times तक multiply होगा तो चुकि 76 एक even number है तो आप का answer होगा 1 क्योंकि minus 1 लिखावा 76 times तक तो minus 1 even number है और minus 1 जब even times तक multiply होता है तो प्लस 1 बन जाता है अगर यहां पे 76 नहीं होके power में 75 होता है तो क्या होतो minus 1 है यहां पे 75 times तक होता है तो आपका answer minus 1 75 times तक multiply होके minus 1 बनता है minus 1 हलाकि answer आता नहीं है कभी क्या करते है इससे subtract करके बताते है तो वैसे case में answer 10 होता है ठीक है फ्रेंच देखे यहां पे यह दो दो कोश्चन आप लोग पावर वाला कि यह easy था क्यों? क्योंकि यहां पे minus 1 बच रहा था फिछला question में 1 बच रहा था अगर minus 1 या 1 के जबापे कोई और remainder आने लगए 4 आने लगए 5 आने लगए 6 आने लगए तो आप कैसे बताई है 470 6 times तक multiply होके कौन सा number बनेगा देखते है question कितरो 1 तो आप बता सकते कि 1 को आप 100 बार multiply किए 300 times multiply किए 400 times तो 1 ही रहेगा और minus 1 को आप जितना बार ही multiply करें वो या तो minus 1 रहेगा या तो 1 बन जाएगा लेकिन अगर 4 आजा remainder 6 आजाए 7 आजाए जैसे 39 to the power 39 और इसको अगर divide किया जाए 7 से तो यह अगर solve हो गया तो फिर आप कोई भी question आप solve कर लेंगे देखिए 39 to the power 39 इसको अगर 7 से divide किया जाए तो क्या remainder आएगा कैसे करते हैं देखिए 39 to the power 39 का मतलब होता है 39 39 39 इसी तरह से इसको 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 आपको divide करना 7 से तो rule के साब से हम divide करेंगे 7 से इसको जब divide करें 7 5 जा 35 यहां से remainder आगा 4 फिर इसको जब divide करेंगे तो यहां से भी 4 यहां से भी 4 यहां से भी 4 ठीक है यह 4 remainder आ रहा लेकिन final remainder यह नहीं है क्योंकि 4 एक बार नहीं है 4 तो 39 times तक आएगा 4 into 4 into 4 4 यह 39 times तक अभी मेरे पास है तो इसको हम remainder कैसे बोल सकते हैं यह अभी 7 से बढ़ा है 4 जब 39 times तक multiply होगा तो इसका जो भी result हो 7 से बढ़ी तो दो बार में 7 से बढ़ा हो जाता है divide भाई मतलब अभी यह और divide होने वाला यह अभी remainder नहीं है remainder इसको तब बोल है जब यह 7 से चोटा होगा यह 7 से बढ़ा है फिलाल तो कैसे बताएंगे answer देखें main concept friend यहीं पर है जब भी यह ऐसा number आने लगा 1 के अलावा कोई और number तो आप कैसे बताएंगे answer क्या आने वाला तो दोस्तो हमको सिर्फ एक ही number का पता अगर यहाँ पर 4 के जगा पर एक ही ऐसा number जो रहने पर हम answer बता सकते हैं वो है 1 4 के जगा पर यहाँ पर 1 रहता 39 times तक लिखावा तो हम answer 1 बोल देते हैं minus 1 रहता हम बोल देते हैं 1 या minus बनाएगा लेकिन उसके अलाव अगर कोई और number है तो क्या करेंगे pair बनाएगे एक ऐसा pair बनाएगे जिसको इससे divide करने के बाद 1 या minus 1 remainder आ जाए कैसे for example अगर हम 2 4 का यहाँ पर pair बनाएगे हमारे पैस क्या number आगा 4 4 या 16 16 को अगर 7 से divide करे remainder का हैगा 2 हमको 2 नहीं चाहिए मतलब 2 का pair हम नहीं बनाएगे 3 4 लेकर चलते है हमेशा pair या तो 2 का या तो 3 का बनाएग कभी-कभी 4 का भी बनता है तो अगर 3 4 ले 4 4 जा 16 16 4 जा 64 64 को अगर 7 से divide करे 7 9 जा 63 क्या remainder है 1 मेरोका remainder 1 ही चाहिए था मतलब हम 3 4 का एक pair बनाएगे और इसको कैसे लिखेंगे 64 into 64 into 64 यह हम लोग लिख सकते है अब 64 कितना बार लिखेंगे हम लोग एक बार 64 लिखेंगे के लिए 3 बार 4 का यूज़ कर रहे है इसको 3 से divide कर देजा मतलब 13 times तक हम 64 लिखेंगे 13 times तक क्यों लिखेंगे क्योंकि इसको 3 से divide कर दिये ठीक है और divide by 7 अब divide किये 7, 9 जा 63 remainder 1 7, 9 जा 63, remainder 1 यहां से remainder 1, यहां से remainder 1 ठीक है तो 1 into 1 into 1 13 times तक है final answer 1 ठीक है friends कहीं पर भी समझने में तो अगर आपको problem हो रहा है वीडियो को rewind करके एक बार फिर से वहां से देखना है अच्छे यहां पर एक confusion है कि answer बार-बार 1 ही आएगा क्योंकि हम जितना भी question करें बार-बार answer 1 ही आजाएगा एक और चीज़ है हम बताए कि आपको एक ऐसा pair बनाना जिससे remainder 1 आने लगे तो फिर तो हर बार answer 1 ही आजाएगा ऐसा नहीं है देखे हम जानगुष के ऐसा questions आपको दे रहते है कि ताकि मैं आपको समझा सो कि 4 बार-बार 1 क्यों आ रहा है और कब answer 1 नहीं आएगा देखे दोस्ता अगर same question रहता है exactly same question अगर दे और यहाँ पर हम power को 39 के जगा पर 40 कर दे question same रहाएगा अगर 39 के जगा पर 40 कर देते है तो क्या होता देखे इस question को पहले एक भाई फिर से समझ लेजा 39 का पर 39 था हम क्या किये थे 39 into 39, 39 times तक लिख लिए 7 से divide किये, remainder 4 आया था 4 into 4 into 4 39 times तर था मेरे पास ठीक है फिर हम pair बना करके 64 लिखे थे और 64 कितना बार लिखे थे 13 times तक क्यों क्योंकि इसको हम 34 का यूज करके 64 बना रहे, 3 से इसको divide कर दिये थे ठीक है और 64 ही क्यों बनाये थे क्योंकि 64 ऐसा number है जिसको 7 से divide करने से 1 remainder आता, ठीक है अब अब अगर यहाँ पर 40 रहता तो क्या होता सेम इस तरह यहाँ पर 39 के जागा पर हम लिखते 40 ठीक है यहाँ पर 4 into 4 होता 40 times तर प्यार हम ऐसी बनाते 64 का लेकिन 64 का प्यार इस बार 13 times तर नहीं बनता कितना times तक बनता 43 से digital नहीं है हम कितना 3 बार 4 ले रहते हैं तो 1 64 बन रहा ठीक है तो इसको हम 3 से divide करें लेकिन 43 से divide होगा नहीं 40 को जब हम 3 से divide करेंगे तो 1 बच जागा मतलब यह complete pair नहीं बनेगा 13 times तक 64 होगा एक 4 बच जाएगा जिसका pair नहीं बन पाया और यही 4 आंसर होगा बाकी सब तो 1 हो जाएगा यह जो आंसर होगा 1 into 4 is equal to 4 ठीक है अगर complete pair बन जाता तो 1 होगा complete pair बन नहीं रहा एक 4 बच जा रहा वही 4 आंसर होगा इसको हम rough करके एक और example देते हैं आपको ज्यादा अच्छे से clear हो जागा देखिए जब से माल लेज़े हमारे पास number है 30 to the power 32 इसको अगर 7 से divide करें तो क्या remainder आएगा तो rule के इसाफ से 30 into यह सबाब चाहे तो नहीं भी लिखें जब आप सीख जाएंगे आप इसको देख करके आंसर बताएंगे आपको समझाने के आप इतना कुछ लिख रहा है 30 into 30 यह 32 times तक लिखा होगा ठीक है divide by 7 इसको 7 से divide करेंगे तो 7 for जा 28 remainder 2 तो यहाँ से भी 2 यहाँ से भी 2 मतलब यहाँ आपको मेरे पास आएगा 2 into 2 into 2 into 2 यह कितने बार आएगा मेरे पास 32 times था और divide by 7 मेन हो तो यही पेर बनाना इसके बाद हमको पेर बनाना ऐसा पेर बनाना है जिसको 7 से divide करने से 1 या minus बार remainder देदे अगर 2 का पेर बनाते है 2 2 या 4 4 को अगर 7 से divide करेंगे यह already 4 7 से छोटा है छोड़ देते हैं इसको अगर 3 का पेर बना है 2 2 या 4 4 2 या 8 तो अगर 3 4 का हम पेर बनाते है तो 8 बनेगा 8 को 7 से divide करने से 1 remainder आता है तो हम 3 4 का पेर बना देगे 3 2 का सरी 8 अब सुचना है 8 कितना बार लेखेंगे हाला कि इसका जरुत नहीं है कुछ भी फिर भी 8 कितना बार लेखेंगे हम 3 बार 2 का यूज कर इसको 3 से divide कर देज़े 32 को अगर 3 से divide कर देगे 3 10 जा 30 कितना बार लेखेंगे आप 8 10 टाइमस था लेकिन 2 बाज जाएगा ठीक है पूरा प्यार नहीं बना अगर यहाँ पर 30 टाइमस होता है तो 3 से divisible है पूरा प्यार बन जाता तो 8 कितना बार लेखेंगे 8 इंटू 8 इंटू 10 टाइमस था 10 टाइमस था इंटू यह दो टू ऐसा जिसका प्यार नहीं बन पाया अगर 33 टाइमस होता है यहाँ पर तो 11 टाइमस रेट को लेखते है 33, 11, 3 जा 33 30 टाइमस होता है 10 टाइमस रेखते है 36 टाइमस होता है 12 टाइमस रेखते है लेकिन 32 तो 3 से divisible नहीं है मतल्स दो बाट टू बच गया divide by यह ही answer होगा यह बाकी सारा चीज हाम फार्मिल्टी के लगा रहे है यहाँ से बान यहाँ से बान यह सारा चीजद बान हो जागा यह जो दो टू बचा होगा यहीं 22 जा फूर आंसर होगा ठीक है फ्रेंस अब उसको हम लोग solve करके देखते है वहाँ पर question क्या है 106 to the power 43 और उसको remainder निकालना divide करना 17 से अगर divide करे तो क्या remainder आगा तो rule के इसाब से 106 106 ये लिखा हुआ 43 टाइम्स तक divide by 17 तो 176 या 102 होता है यहाँ पर बच गया 4 4 हमारे पास बच गया कितना बार 4 into 4 into 4 हमारे पास है 43 टाइम्स तक और divide by 17 एक ऐसा प्यार बनाना जिसको 17 से 17 से divide करने से 1 या minus 1 remainder आजा अगर 2 4 का प्यार बनाते है 4 4 जा 16 16 को अगर 17 से divide करें तो remainder minus 1 दीख रहा ठीक है तो मतलब हम लोग 2 4 का इस बार प्यार इससे पहले हम लोग 3 का प्यार बना है इस बार 2 का प्यार बना 2 का या 3 का बना तक कभी-कभी 4 का भी बनता है तो हम लोग क्या लिखेंगे हैं यहाँ पर 16 into 16 अब सोचना 16 कितना बार लिखेंगा देखें दो बार 4 का यूस कर एक 16 बन रहा इसको 2 से divide कर देजा इसको 2 से अगर हम यहाँ पर divide करके देखें 43 को तो 221 या 42 एक बच जाएगा ठीक है तो 21 टाइमस तर लिखेंगे 4 और इन 2 एक 4 बच गया ठीक है यह 16 हम कितना बार लिखेंगे 21 टाइमस तर लिखेंगे 21 क्यों इसको 2 से divide करें 2 से क्यों divide करें कि दो बार 4 का यूस करके 16 बना रहे उस समय 3 का प्यार बना थे इसलिए 3 से divide किया थे तो 21 टाइमस तक और एक 4 बच गया divide by 17 देखें 17 से इसको divide करेंगे इस बार minus 1 minus 1 minus 1 आ रहा इंटू 4 तो हमारे पास minus 1 है कितना बार है minus 1 minus 1 हमारे पास लिखा हुआ 21 टाइमस तक इंटू 4 तो इस बार 1 नहीं है minus 1 है minus 1 जब इंटू होगा 21 टाइमस तक तो इसका value होगा minus 1 इंटू 4 भी है तो minus 4 लेकिन minus 4 answer हो नहीं सकता negative कभी answer नहीं होता क्या करेंगे minus 4 अगर आ गया तो इस minus 17 में से 4 को minus करके बताएंगे तो 17 minus 4 final answer will be 13 ठीक है friends तो यह remainder theorem के उपर वीडियो था आप इस वीडियो को देखिए इसको practice करिए और फिर आप remainder theorem के उपर कोई भी some किसी भी exam में है तो आप easily solve कर सको और अगर कोई doubt होता तो आप comment section में लिख देना मैं इसको बताने कुशिश करूँगा और मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू सो मच